नमस्कार, मैं सुष्मिता राज और अब इस बुलेटिन में हम खास बात करेंगे विपक्ष के दंगल में और 2024 में किसका मंगल होने वाला है, इन तमाम मुद्दों पर। हमारे साथ सीधे संवाददाता हमारे कुंवर अभिषेक जुड़ेंगे, लेकिन आप तस्वीरें जो आप देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर, ये वो तस्वीरें हैं जब विधानसभा के बाहर, लोकसभा के बाहर कहा जा सकता है कि विपक्षी पार्टियों का प्रदर्शन देखने को मिला था। 200 सांसद और 2000 पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई, बैरिकेडिंग की गई और लगातार सरकार के खिलाफ 17 विपक्षी पार्टियों का मार्च देखने को मिला है। संसद के बजट सत्र का आज दूसरा चरण चल रहा है और ऐसे में एक तरफ तमाम विपक्षी दलों के नेताओं पर जांच एजेंसियों का शिकंजा कसा जा रहा है, तो दूसरी तरफ कई दल के नेता राजधानी में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी खबर पर हमारे साथ सीधे संवाददाता दिल्ली से हमारे कुंवर अभिषेक जुड़ेंगे, जिनके साथ हमारी सहयोगी श्रुति झा भी इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगी। सबसे पहला सवाल आपसे कुंवर अभिषेक, जिस तरीके से दिल्ली में विपक्ष का दंगल देखने को मिल रहा है, क्या कुछ लगता है 2024 में किस पार्टी का मंगल होने वाला है?
देखिए, आप किसी भी पार्टी से ये सवाल कर लीजिए तो सभी इस दंगल में अपना मंगल जरूर बताएंगे। जहां तक पलड़ा भारी है तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी का एक एज जरूर है। 2024 में तमाम मुद्दे हैं जिनको लेकर विपक्ष एकत्रित हो रहा है। समस्या विपक्ष के साथ सिर्फ इतनी है कि अभी तक उनके पास प्रधानमंत्री का चेहरा नहीं है। तमाम विपक्ष के जो नेता हैं, तमाम पार्टियों के जो नेता हैं, वो अगर एक मंच पे साझा होते हैं तो उस मंच पे एक नहीं कई प्रधानमंत्री के चेहरे होते हैं। नीतीश कुमार बिहार से हैं, पश्चिम बंगाल से अगर मैं बात करूं तो ममता बनर्जी भी ताल ठोक रही है। राहुल गांधी को congrss की पूरी पार्टी प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट करती है। उत्तर प्रदेश की मैं बात करूं तो निश्चित तौर पर समाजवादी पार्टी, अखिलेश यादव, लालू पार्टी, लालू प्रसाद, तो तमाम नेता हैं जो चाहते हैं कि प्रधानमंत्री की कुर्सी कहीं ना कहीं उनके हाथ लगे। अभी तक एजेंडा तैयार नहीं हुआ है विपक्ष का, तो इसीलिए कहीं ना कहीं ये bjp तमाम विपक्ष पर भारी पड़ती नजर आ रही है फिलहाल। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे सामने तो उनकी टक्कर का कोई कद्दावर कैंडिडेट और उम्मीदवार ढूंढ के लाना विपक्ष के लिए, और जिस पर सहमति हो, पूरे विपक्ष की सहमति हो। देखिए, congrss एक बड़ी पार्टी है, पूरे देश में उसका कैडर बेस है, देश की सबसे पुरानी पार्टी है। दूसरा, भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। जब बड़ी पार्टी मैं कहता हूं तो उसमें सबसे ज्यादा मेंबर है ऑन रिकॉर्ड, तो भारतीय जनता पार्टी स्ट्रांग है। और नरेंद्र मोदी के आने के बाद 2014 में नरेंद्र मोदी राजधानी दिल्ली में प्रधानमंत्री बनकर आए, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी ने मुड़कर नहीं देखा। एक बार तो ऐसा लगा कि पूरा भारत ही भगवा में भारतीय जनता पार्टी ने कर दिया, तमाम राज्यों में उनकी सरकारें थी। अब अगर बात मैं करूं विपक्ष की, तो विपक्ष की एकता आज भी नजर आई। उन्होंने मार्च किया, वो मार्च हमारी संवाददाता श्रुति ने कवर किया, मैं उनसे बात करूंगा। श्रुति, ये मार्च कवर किया आपने, विपक्षी एकता है, सवाल सीधा सा है। रांची से भी हमारी एंकर सुष्मिता सवाल कर रही हैं कि 2024 में किसका मंगल होगा। मेरा सीधा सवाल आपसे ये है, अभी आप मार्च कवर करके आई हैं, पूरा विपक्ष साथ में है, आपको क्या लगता है कि ये विपक्ष जिस तरीके से जेपीसी की मांग को लेकर अभी सरकार को घेरे हुए है, 2024 में जब चुनाव आएंगे श्रुति, क्या ये विपक्ष एक मजबूत उम्मीदवार प्रधानमंत्री मोदी के समक्ष दे पाएगा, इकट्ठा हो पाएगा पूरा विपक्ष?
विपक्षी एकता की बात करें तो विपक्षी एकता तो आए दिन देखने को मिलती ही है, हर प्रोटेस्ट में विपक्ष साथ में मिलकर प्रोटेस्ट करते हैं। लेकिन अगर बात करें एक वो चेहरे की जो प्रधानमंत्री के फेस पर 2024 की तरह प्रधानमंत्री का फेस बनेगा, तो अभी तक विपक्ष उस मुद्दे पर अभी तक अपनी एकता नहीं दिखा पाया है कि वो कौन चेहरा होगा जो खुद को प्रधानमंत्री का कैंडिडेट बताएगा, क्योंकि लगातार कई ऐसे चेहरे हैं जो खुद को प्रधानमंत्री का कैंडिडेट देख रहे हैं। चाहे बात करें बिहार से नीतीश कुमार, लगातार वो खुद को प्रधानमंत्री कैंडिडेट पर देख रहे हैं, jdu की पूरी पार्टी उनको प्रधानमंत्री कैंडिडेट पर देख रही है, महागठबंधन उनको पूरे प्रधानमंत्री कैंडिडेट देख रहे हैं, rjd और congrss तमाम। लेकिन जब बात करें सेंटर की तो खुद राहुल गांधी उस प्रधानमंत्री कैंडिडेट पर है दावेदारी। तो ऐसे कई दर्जनों है और कई बार ऐसा विपक्ष के द्वारा भी ऐसा अभी हाल में शशि थरूर जब बिहार आए थे तो उन्होंने भी ऐसा कहा कि दर्जनों ऐसे चेहरे हैं जो खुद को प्रधानमंत्री बनना देखते मतलब बनते देखना चाहते हैं 2024 में। तो ऐसे विपक्षी एकता की तो सभी लोग बात करते हैं, चाहे तेलंगाना के सीएम केसीआर हो, अक्सर बिहार दौरे पे अक्सर दौरे पे होते हैं और विपक्ष को एकजुट करना चाहते हो, या फिर नीतीश कुमार हो बिहार से, या फिर केजरीवाल हो, अरविंद केजरीवाल हो दिल्ली के मुख्यमंत्री, तमाम लोग अक्सर दौरा करते हैं और विपक्षी पार्टी को एकजुट करके 2024 से इलेक्शन लड़ने की बात तो करते हैं, bjp को सत्ता से हटाने की बात तो करते हैं, केंद्र से हटाने की बात तो करते हैं। लेकिन
ये बड़ा मुश्किल है श्रुति। अभी दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है, अभी प्रोटेस्ट जो आप कवर करके आए जिसमें जेपीसी की मांग को लेकर तो पूरा विपक्ष उसमें था, उनकी डिमांड ये थी कि वो संसद से मार्च करेंगे और ED दफ्तर जाएंगे अपने जो कागज उनको सौंपने, एक शिकायती पत्र उनको सौंपने, तो क्यों लौट गए विपक्ष, क्या ऐसा क्या कारण हुआ?
जितने भी विपक्ष congrss सहित 16 से 17 पार्टियां और विपक्ष पे की मौजूद थी विजय चौक पे, वो लोग विजय चौक से लेकर ED कार्यालय तक पैदल मार्च करना चाहते थे। उनका जो अडानी हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट के बाद अडानी स्कैम को लेकर उनका लगातार सदन के भीतर ही हंगामा चला था, कई बार सदन हंगामे के भेंट चला, कई बार सदन स्थगित हुआ। उसके बाद आज सारे विपक्षी दल जो है वो एकजुट होकर विजय चौक पे पहुंचे और उनका जो मार्च था विजय चौक से ED कार्यालय जाना था, उनको एक ज्ञापन सौंपना था और उस ज्ञापन में उन्होंने मांग की थी कि जो अडानी का मुद्दा है उसमें जांच की जाए। लेकिन उस मार्च से पहले ही वहां पर जो दिल्ली पुलिस की तैनाती है वो काफी अधिक संख्या में कर दी गई, साथ ही साथ वहां पर सीआरपीएफ के जवान मौजूद थे। आपको पता है लगातार दिल्ली पुलिस के द्वारा निर्देश दिया जा रहा था कि जल्दी से जल्दी वहां पर जितने भी विपक्षी पार्टी मौजूद है, जितने भी राज्यसभा सांसद तमाम लोग वहां मौजूद है, जल्दी से जल्दी उस एरिया को खाली करें। अगर खाली नहीं करते तो उस केस में उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है। विजय चौक पर देखते ही देखते कुछ ही समय में जैसे ही भीड़ बढ़ी विपक्षी की, वैसे ही वहां पर धारा 144 लागू कर दिया गया। हालांकि वहां पर कई कई घंटों तक वहां पे विपक्षी दल खड़े थे, तमाम विपक्षी पार्टियां खड़ी थी, सभी के हाथ में बैनर पोस्टर दिख रहा था और सभी जो अडानी का मुद्दा है उसमें जांच चाहते हैं, जेपीसी की मांग कर रहे हैं। और ये पहली बार मांग नहीं है, कई बार इससे पहले विपक्षी दल सदन के भीतर मांग कर चुके हैं, लेकिन सदन के भीतर मांग की सदन स्थगित हुई। लेकिन आज ये पहली बार था जब विपक्षी दल सारे खुद बाहर आ गए विजय चौक पर और सब एकजुट होकर वो मार्च करना चाहते थे। हालांकि पुलिस बल की तैनाती, सीआरपीएफ की तैनाती, ये चीजें नहीं होने दी। साथ ही साथ गिरफ्तारी की भी तमाम बातें हुई, जिसके बाद कुछ ही देर के बाद वो जगह खाली करा दिया गया। लेकिन एक बार फिर विपक्षी दल का एकता दिखा। और ये ED की जो चीजें हैं, इससे पहले भी लगातार जो सदन के भीतर भी है लगातार, और जितने भी लोग हैं, नेता है, वो सारे केंद्र पर निशाना साधते नजर आते हैं, केंद्र पर आरोप लगाते नजर आते हैं कि ED हो या सीबीआई हो, केंद्र उसका दुरुपयोग कर रही है। और अक्सर उनका कहना होता है कि अडानी के मुद्दे पर केंद्र क्यों चुप है। हाल ही में हमारी बात हुई थी राज्यसभा सांसद congrss से, तो उन्होंने भी कहा था कि जेपीसी का गठन करने से कहीं ना कहीं केंद्र इसलिए डर रही है क्योंकि अडानी के मुद्दे में उनकी भी संलिप्तता है, तो वो उनको इस बात का डर लगा। जेपीसी का गठन हुआ, चीजों को अगर वो ट्रांसपेरेंसी के साथ अगर देखा गया तो कहीं ना कहीं केंद्र भी इसमें फंस सकती है। तो ये देखने वाली बात है कि विपक्ष लगातार जहां पर अडानी के मुद्दे पर जेपी सिंह की मांग कर रहा है, जांच की मांग कर रहा है, वही केंद्र इससे बचते नजर आ रही है। और 2024 के जो चुनाव है उसमें विपक्षी एकता बहुत अहम मुद्दा है। विपक्षी एकता, विपक्ष को एकजुट होना है, विपक्ष एकजुट भी अक्सर नजर आती है। तेलंगाना के सीएम से लेकर दिल्ली के सीएम, बिहार के सीएम, तमाम लोग एकजुट तो नजर आते हैं, लेकिन ये एकजुट।
लेकिन ये एकजुटता जो है सुस्मिता, जो अभी श्रुति भी कह रही है, ये जो एकजुटता है ना, ये जब जांच एजेंसियां कोई कार्रवाई करती है किसी भी पार्टी या किसी भी नेता के ऊपर, तो ये एकजुटता तभी नजर आती है जब नीतीश कुमार एकजुट नजर आए तेजस्वी के साथ, जब तेजस्वी और तेजस्वी लालू परिवार के ऊपर तमाम जांच चल रही है, तो केसीआर की बेटी को भी सम्मन किया ED ने और उनको भी बुलाया अपने दफ्तर, उनसे सवाल।
अभिषेक, आपने केंद्रीय एजेंसियों की बात की है, तो अब एक बयान जो सामने आया congrss अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का, उन्होंने कहा है कि अडानी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का क्या कुछ रिश्ता है। उन्होंने कहीं ना कहीं तंज कसते हुए कहा। उन्होंने एक बात कही है जो अब चर्चा का विषय है। उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो कि 1600 करोड़ रुपए से जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत की और अब उनका जो पूरा खर्च है वो 13 लाख करोड़ रुपए का बन चुका है, तो इतने कम दिनों में इतनी सारी पैसे कहां से आए और इनका रिश्ता अडानी से क्या कुछ है। अब ये एक बड़ा मुद्दा, एक बड़ा बयान congrss अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की ओर से दिया गया है।
बिल्कुल देखिए, विपक्ष तो सरकार को इस मुद्दे पर घेर ही रहा है, क्योंकि कोई भी बड़ी इंडस्ट्रियलिस्ट होगी निश्चित तौर पर सरकार से उसकी नजदीकियां होती हैं। और ऐसे में राहुल गांधी ने भी एक पूरा पोस्टर लेकर वो संसद के अंदर आए थे, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वो एक चार्टर प्लेन में बैठे थे, जिसमें अडानी और अडानी के भाई बैठे हुए थे। तो ये तो आरोप लगेगा ही, और तमाम जो लोग हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, निश्चित तौर पर बिना सरकार की मदद से अपना बिजनेस, देखिए सरकार भी तमाम तरह की योजनाएं लाती है ताकि छोटे जो बिजनेसमैन है वो अपने आप को ग्रो करें, बड़े बड़े बिजनेसमैन बने। सरकार बार बार ये कहती रही है कि जॉब सीकर से ज्यादा जॉब गिवर बने, यानी कि जॉब क्रिएट करें। अगर आप जॉब क्रिएट करोगे तो निश्चित तौर पर देश की तरक्की निहित है उसमें। तो ऐसे में ये जो आरोप है इसमें कितनी सच्चाई है, इस पर तो जेपीसी की मांग कर रहे हैं। इसी मुद्दे को लेकर तमाम पूरा जो विपक्ष, जिसकी एकजुटता की बात अभी आप कह रही थी कि 2024 तक ये जो गठबंधन हुआ है, तमाम एजेंसियों की मांग, एजेंसियों की भूमिका को लेकर ये गठबंधन 2024 तक टिकेगा या नहीं टिकेगा, इस पर तो अभी संशय है। लेकिन अभी जो हालात देश में है, जिसमें तमाम राज्यों में तमाम विपक्षी लोगों पर जो जांच की जा रही है, जांच एजेंसियां जो जांच कर रही हैं, जिसमें ED, सीबीआई तमाम तरह के आरोप लगा रही है। आज लालू प्रसाद यादव को भी, हालांकि उनको जमानत मिल गई, राउस एवेन्यू कोर्ट ने उनको जमानत दे दी उस मामले में, और पूरे परिवार को, उनकी बेटी को, मीसा को और उनकी पत्नी को भी, राबड़ी देवी को भी जमानत मिल गई। उनके साथ 14 और आरोपी थे जिनको कोर्ट में पेश किया गया था और उन तमाम लोगों को जमानत मिली। तो ऐसे में तो विपक्षी एकता जो है वो नजर आती है। लेकिन मोदी के खिलाफ जब चुनाव में आप जाएंगे, क्योंकि विपक्ष का ये आरोप है ना सुस्मिता, उनका सीधे तौर पर आरोप है कि ED और सीबीआई का इस्तेमाल कर कर भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जीत हासिल करना चाहती है, वो विपक्ष को नेस्त नाबूद कर देना चाहती है, उन तमाम नेताओं को जो मोदी को चुनौती दे सकते हैं उनको सलाखों के पीछे भेज देना चाहती है सीबीआई और ED का इस्तेमाल कर कर। तो ये तो आरोप है ही है ना सीधे तौर पर। अब अगर आज की मैं बात करूं, निश्चित तौर पर ये जो धरना प्रदर्शन आज हुआ, जिसमें एक मार्च किया गया और मार्च ED दफ्तर तक जाना था, वो मार्च आधे रास्ते पर से ही लौट गया, वो विजय चौक से ही लौट गया। एक तो अगर दिल्ली पुलिस गिरफ्तारी कर दी तो मुंडका जेल भेजती जो बहुत दूर है, निश्चित तौर पर तमाम सांसदों के लिए मुश्किल हो जाती वहां से आना, ट्रांसपोर्टेशन का इंतजाम करना, गाड़ियां जाती तो तकलीफ तो उनको होती, और दूसरा 2 बजे फिर सदन के अंदर जाना था, अपनी बात रखनी थी, तो इसलिए उन्होंने भी यही खैर मनाया कि दिल्ली पुलिस के जो इंस्ट्रक्शन है उनको फॉलो किया जाए, बैरिकेड तोड़ के आगे ना बढ़ा जाए, क्योंकि अगर बैरिकेड तोड़ दिया जाता तो उसमें दिल्ली पुलिस निश्चित तौर पर डिटेन करने के ऑर्डर जारी कर देती और तमाम सांसदों को, जिसमें मल्लिकार्जुन खड़गे और बड़े लीडर थे, उनको डिटेन कर कर जेल भेज दिया जाता, जो काफी दूर है। अमूमन पुलिस इसे इस तरह इसलिए करती है कि थोड़ा समय लगे, थोड़ा दूर अगर भेज दिया जाए तो शांति बरकरार रहे उस इलाके में जहां प्रोटेस्ट हुआ है। तो ऐसे में जो आपका सवाल कि किसका मंगल होगा, ये तो अभी bjp का पलड़ा इसमें भारी नजर आ रहा है, क्योंकि विपक्ष अगर एकजुट हो जाता है, तमाम विपक्ष, चाहे वो पश्चिम बंगाल में हो, चाहे वो बिहार में हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश में हो, चाहे वो महाराष्ट्र में हो, अगर विपक्ष एकजुट, नॉर्थ ईस्ट के भी राज्य है जिसमें हालिया कमल खिला है, अगर विपक्ष एकजुट हो जाए तो निश्चित तौर पर सुष्मिता bjp के लिए बहुत कठिन होगा। 2024 की राह प्रधानमंत्री मोदी के लिए कठिन हो जाएगी, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जी
गौर अभिषेक, एक आपसे अंतिम सवाल मेरा होगा। जिस तरीके से मैंने आपसे अभी अभी सवाल पूछा था कि congrss अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बयान अब चर्चा के विषय बन रहे हैं, अब एक और बयान जिस तरीके से हमने देखा लगातार 2 दिनों से संसद के अंदर राहुल गांधी से इस्तीफे की मांग, माफी की मांग गूंज रही है और इसी को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन भी किए जा रहे हैं। और मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक बात की जिक्र की है जो कि पहले 5 साल पहले हुआ था और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विदेशी धरती पर यह बयान दिया था कि मुझे भारतीय नागरिक होने में शर्म आती है। इस बयान को उन्होंने वापस चर्चा का विषय बनाया और मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा जब राहुल गांधी के इन चंद शब्दों से उन्हें इस्तीफा देने की मांग की जाती है, उनसे माफी मांगने की मांग की जाती है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस चीज की मांग क्यों नहीं की जाती है?
बिल्कुल देखिए, समस्या जो है ना, वो समस्या जेपीसी के गठन में निहित है। विपक्ष जेपीसी का गठन चाहता है, सरकार किसी भी सूरत में जेपीसी का गठन नहीं चाहती है, क्योंकि जेपीसी में जो वर्चस्व होता है वो विपक्षी दलों का वर्चस्व होता है। निश्चित तौर पर सरकार की काफी अहम मुद्दों पर, और जहां तक बात अडानी की है और ED और सीबीआई की जो जांच के मुद्दे आजकल देश में चल रहे हैं, उसको लेकर विपक्ष सरकार के दांत खट्टे कर सकता है अगर जेपीसी का गठन हुआ तो। ऐसे में सरकार मुखर है राहुल गांधी के उन बयानों को लेकर जो उन्होंने विदेशी धरती पर दिए, उनसे माफी मांगने तक की बात राजनाथ सिंह ने शुरुआत की और तमाम नेताओं ने उनसे माफी मांगने की बात कही है कि उन्होंने देश को बदनाम किया बाहर जाकर। और निश्चित तौर पर नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वो भाषण जिसका जिक्र अभी आप कर रहे थे और मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी उसका जिक्र किया सदन के अंदर और सदन के बाहर, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि 2014 से पहले जो सरकारें थी उन्होंने देश में जो विकास कार्य किए वो विकास कार्य उच्च कोटि के नहीं थे और देश में शौचालय तक घरों में नहीं थे। शर्म आती थी ये कहने में कि हम उस भारत में हैं जहां घरों में आज तक शौचालय भी नहीं है। निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था, इसी को लेकर ही रार बढ़ रही है और आने वाले दिनों में यही 2-4 दिनों में, क्योंकि अति महत्वपूर्ण बिल पास होने हैं संसद के अंदर, जिसमें जम्मू कश्मीर को पैसा आवंटन होना है और तमाम विभागों को, जितने भी विभाग है जो वित्त मंत्रालय से अपना पैसा आवंटित कराते हैं तमाम योजनाओं के लिए, तो वो भी बिल पारित होना और अति महत्वपूर्ण बिल है। तो ऐसे में क्या सरकार इस मुद्दे को लेकर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिक्र कर दिया विपक्ष ने, राहुल गांधी का जिक्र कर रहा है सत्ता पक्ष, तो इन दोनों के बीच में असमंजस बैठेगा, सदन चलेगा अभी लगता नहीं है। अति महत्वपूर्ण बिल पास होंगे इसमें भी अभी संशय है, क्योंकि ये अमूमन देखा यह गया है कि ये परंपरा रही है कि जब भी जो पैसा आवंटन वाले जो बिल होते हैं उसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष एक लंबी चर्चा के बाद इसको पास करा देते हैं। लेकिन अब जिस तरह की रार चल रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस दिए गए भाषण जिसको लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज बयान दिया और राहुल गांधी के अभी हालिया दिए गए बयानों को लेकर, तो इसमें तो मुश्किल बढ़ेगी। सदन चलेगा नहीं चलेगा इसको तो कहना भी स्पष्ट नहीं होगा, क्योंकि सदन की कार्रवाई चलाना निश्चित तौर पर सरकार का कर्तव्य होता है और कोई भी सरकार जिम्मेदार होती है। सदन स्मूथली चले। अब ऐसे में जिस तरीके के मार्च और प्रोटेस्ट सरकार के खिलाफ जेपीसी के गठन को लेकर, ED सीबीआई के छापेमारी और तमाम विपक्षी नेताओं को समन करने को लेकर जिस तरह की रार बढ़ी है, तो ये तो लग ही रहा है कि आने वाले दिनों में भी सदन का स्मूथली चलना अभी मुश्किल है।
जी
जी सुनीता।
अभिषेक, जिस तरीके से आपने केंद्रीय एजेंसियों का जिक्र किया, ED और सीबीआई का, मेरा आपसे एक अंतिम सवाल यही होगा। हमने देखा कि आज सुनवाई हुई सुप्रीम कोर्ट में और बीआरएस नेता के कविता को राहत नहीं मिली है। 16 मार्च यानी कि कल उनसे वापस से सुनवाई होगी। अगर हम दूसरी तस्वीर देखें, ED के दबिश बिहार में देखने को मिली, राबड़ी आवास में, मीसा भारती पे, लालू प्रसाद यादव पे लगातार सीबीआई की दबिश देखने को मिली और उन्हें जमानत दे दी गई है। इन दो एंगल्स को आप कैसे देखते हैं? एक तरफ ED के दबिश के कविता पर और दूसरी तरफ सीबीआई की राहत लालू परिवार को।
देखिए, जो सीबीआई पेश कर रही थी तमाम 14 आरोपियों को आईआरटीसी घोटाले को लेकर, उसमें जो जमानत दी गई है उसका विरोध सीबीआई ने नहीं किया। देखिए कारण यह है कि इसमें पहले चार्जशीट दाखिल की जा चुकी है, कुछ हिदायतों के साथ राउज एवेन्यू कोर्ट ने देश छोड़ के नहीं जाएगा लालू परिवार। उसके बाद जांच एजेंसियों की जांच में मदद करेगा, 50,000 का निजी मुचलका और 50,000 रुपयों की गारंटी के साथ उनको ये जमानत दे दी गई है। जहां तक बात के कविता की करें, केसीआर की बेटी की, निश्चित तौर पर उनको अभी उनसे सारी जानकारी सीबीआई को करनी है। ED को जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस दिल्ली में डिप्टी सीएम पर बना है, ED उनसे पूछताछ कर रही है, तो आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताछ करेगी, इसलिए उनको राहत के अभी दूर दूर तक के कविता को भी राहत अगर कोर्ट देगा ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि अभी सीबीआई और ED की तरफ से स्पष्ट तौर पर यह कहा गया है कि जो मनी ट्रेल है, पैसा कहां से कहां गया, कैसे मनीष सिसोदिया या आम आदमी पार्टी को दिया गया, उस पर जांच करना अभी बाकी है। तो के कविता और केसीआर की तो मुश्किलें भी बढ़ने वाली है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन लालू प्रसाद यादव के केस में तमाम हिदायतें कोर्ट ने दी है, वो देश नहीं छोड़ पाएंगे। जांच एजेंसियां जब भी उनको समन करेंगी वो उनके आएंगे और उनसे सहयोग करेंगे जांच में। 50-50 हजार के दो निजी मुचलके और एक बॉन्ड बनाकर उनको जमानत जो है दे दी गई। अब कल जब उनसे पूछताछ होगी, जब 16 तारीख में के कविता को बुलाया जाएगा, तो ये कठिन होगा दूसरा दौर। देखिए, दूसरे दौर में ही कहीं ना कहीं दिल्ली के भूतपूर्व डिप्टी सीएम को गिरफ्तार कर लिया गया था सीबीआई द्वारा, तो के कविता पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, ऐसा काफी लोग मानते हैं, या वो जो विपक्ष के नेता हैं जिनसे हमारी बात हुई उनका भी ये मानना है कि कहीं ना कहीं विपक्ष की एकता को खंडित करने के लिए के कविता को भी सीबीआई गिरफ्तार कर सकती है मनी लॉन्ड्रिंग और शराब नीति घोटाले मामले में। तो ऐसे में विपक्ष की तो मुश्किल बढ़ना तय है, लेकिन जहां तक बात सदन की है तो सदन भी चलना आसान नजर नहीं आता इन सूरत हाल में, क्योंकि दोनों ही सत्ता पक्ष और विपक्ष तमाम मुद्दों को लेकर आमने सामने है। जी सुस्मिता।
चलिए कुंवर, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम मुद्दों पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ दिल्ली से संवाददाता कुंवर अभिषेक, सहयोगी श्रुति झा के साथ, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर हम साथ चर्चा की है। बता दें कि एक तरफ देश में तमाम विपक्षी दलों के नेताओं पर जांच एजेंसियों का शिकंजा कसता जा रहा है, तो दूसरी तरफ विदेश में कई विदेश में दिए गए राहुल गांधी के बयान को लेकर लगातार संसद के अंदर भी विरोध प्रदर्शन हमें देखने को मिला रहा। लगातार congrss नेता राहुल गांधी से इस्तीफे की मांग, माफी की मांग की गई। वहीं आज देश की राजधानी दिल्ली में भी धरना प्रदर्शन करने को देखने को हमें मिला है। और साथ ही अदाणी और राहुल गांधी के मुद्दे पर संसद में जारी गतिरोध के बीच congrss समेत 18 विपक्षी दलों ने केंद्र को घेरने की रणनीति बनाई।
भाई साहब बीच में चढ़ जाओ।
की अनुमति नहीं है। आप सभी सम्मानित व्यक्ति हैं, आप।